भारतिय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन इस्रों ने आज अंतरिक्ष की दुनिया में अपनी काम्याबी की एक और कहानी लिख दी है जी हाँ बता दे कि आंदर पदेश के श्री हरी कोटा में सतेश थवन के स्पेस सेंटर से जब SSLV D2 का सफ़ा लॉंच हुआ ताथी बता दे कि पिछले साल इस्रों ने 7 अगस 2022 को भी इसी रॉंच का लॉंच किया था लेकिन आखरी स्टेज में कुछ तकनीकी गड़बडी की वज़े से सैटलाइट सही कक्षा में स्थापित नहीं हो पाए जिसके बाद पिछले अनुभव से सबक लेते हुए इस्रों ने इस बार इस लॉंच में गड़बडी की कोई गुंजाईशी नहीं छोड़ी वही अगर SSLV D2 की खासियत की बात करे तो SSLV D2 का ये लॉंच सभी मानकों पर खरा उत्रा और इस बार इसरों ने इस रॉंच की मदद से तीन सैटिलाइट को पिछवी की निचली कख्षा में स्थापित कर दिया है दरअसल SSLV का इस्तमाल छोटे सैटिलाइज को लॉंच करने के लिए किया जाता है इस रॉकेट का इस्तमाल 500 किलो तक वजन वाले सैटेलाइट को लॉंच करने के लिए किया जाता है SSLV सैटेलाइट को प्रिथवी की नीचली कक्षा में स्थापित करते हैं और इस बार जो सैटेलाइट स्थापित किये गए हैं Observation Satellite EOS07 है और इस सैटेलाइट का वजन 156.3 किलो है दूसरा सैटेलाइट अमेरिका का जैनिस 1 सैटेलाइट है और इसके इलावा SSLV-D2 में तीसरा सैटेलाइट अजादी SAT-2 सैटेलाइट भी सवार था जिसका वजन 8.7 किलो है जिन्हें भारत के Starter Up Paste Kids ने तियार किया है SSLV-D2 की कुल लंबाई 34 मीटर है और इसकी चोड़ाई करिब 2 मीटर की है और इसका वजन 120 टर्न है साथी बता देगी सतेश धवन सेंटर से आज लॉंच हुए SSLV ने महज 15 मिन की उडान के बाद ही तीनो सेटेलाइट्स को सही कक्षाओं में स्थापित करने में काम्यावी हासिल कर ली है और ये काम्यावी इसरो की बरसों की कड़ी महनत का नतीजा है कम से कम लागत में अंतरिक्ष में काम्यावी की उची उडान हासिल करने में इस्रो ने पूरी दुनिया में अपनी अलग पहचान बना ली है SSLV का ये सफल लॉंच अंतरिक्ष की दुनिया में इस्रो की इस काबिलियत का नया प्रमान है हमारी इस वीडियो पर आप भी अपनी राये हमें कमेंट करकर जरूर बताएं साथ ही वीडियो पसंद आये तो इसे लाइक करना न भूले और ऐसे ही देश और दुनिया से जुड़ी जानकारी जानने के लिए आज ही INN Digital Media को सब्सक्राइब जरूर कर ले